बेहतर रिजल्ट देने के लिए मश्यूर भिलाए के शकुंतला विद्याले में विद्यार्थियों ने एक बार फिर अपना परचम लहरा कर बेहतर सिक्षा की शेत्र में अपना लोहा मनवा लिया है क्योंकि इस बार भी शकुंतला विद्याले ने शानदार रिजल्ट दिया है स्टुडेंट्स की उतकृष्ट रिजल्ट पर शकुंतला ग्रूप अप स्कूल के डारेक्टर संजय ओजा ने प्राचारियों उप्राचारियों एवं संबंधी सिक्षकों को बधाई देते हुए अपने विद्यार्थियों और उनके पालकों की सरहना की जरान बोट परिक्षा के उत्तिन विद्यार्थियों ने बोट परिक्षा की तैयारियों के अनुभव को Grand A.C.N. नियूज के साएजा किया जिले में संचालित शकुंतला गुरूप आप स्कूल लगतार विद्यार्थियों को बहतर सिक्षा देते हुए उन्हें लक्ष तक पहुंचा रहा है हर वर्ष यहां के विद्यार्थी बहतर रिजल्ट लाकर ये साबित भी करते हैं हम बता दें कि भिलाई के रामनगर में संचालित शकुंतला विद्यालय और शार्दा विद्यालय का सीजीव सीबी एसी कक्षा बार्वी का रिजल्ट काफी बहतर रहा सीजी वा सीबी एसी के इन कक्षा बार्वी के विद्यार्थियों ने अपनी शाला का नाम रोशन किया है शाला प्रबंधन ने विद्यार्थियों का उच्सा वर्धन किया वा दिल से बधाय दी साथ ही विद्यार्थियों के उजवल भविश्य की कामना दिल से की हमारे स्कूल के CBSC बोर्ड के बच्चे और CG बोर्ड के भी बच्चे दोनों ही बोर्ड में अपने अपने इस्तर पर बहुत अच्छा रिजल्ट दिये जैसे हम लोग की सोच थी उसी के हिसाब से बच्चों ने अपना परिश्रम किया और रिजल्ट दिये सबसे पहला जो सिटी टॉपर बच्चा रहा अमित रहा और वह स्टेट का सेकंड टॉपर भी है और उसके बाद जो सेकंड नंबर है दुबेजी हमारे वह भी बहुत अच्छा काम किये हैं और हम केमेस्ट्री में 100 में 100 कंप्यूटर साइंस में 99 इस प्रकार से फिजिक्स में इस प्रकार से मार्स जो हमारे बच्चे लाए हैं परलब की वंडर्फूल है बहुत अच्छी चीज है थोड़ा बहुत स्टेट टॉपर बनने से मात्र एक नंबर से चुक गए बच्चे ने तो स्टेट टॉपर हमारे बिद्याले का होता लेकिन फिर भी हमें गर्व है कि इस बार हम सीटी टॉपर हमारे बच्चे बने हैं कोई भी काम अच्छा करते हैं तो रुकावटे तो निश्चीत रूप से आती है कई परकार के कई लोगों के तरफ से आती है बच्चे लोग को जो करोना के बाद दो साल की घर पे रहे कैद उसके बाद बहुत बड़ा चै हमने राइटिंग स्कील पर ध्यान देने के लिए कहा और बार-बार बच्चे लोगों ने लिखा लिख करके अपने आपको इतना मजबूत बना लिया कि उनके लिखे हुए मार्क्स दिये और बहुत अच्छे नंबर से वह पास हुए मार्क्स बहुत इंपोर्टेंट नही हैं यह भी चीज एक सही है और बच्चों को अपने केरियर पर ध्यान देना चाहिए 12 तो मालूम है आपको यह 14 यहां से बच्चे अपने बिसा तय करते हैं तो हम उन बच्चों को कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार से उन्होंने मेहनत करके स्कूलिंग लाइप में अपना पर परिवार को गौरानवित करने वाले सीजी बोर्ड वसीबी एसी के विद्यार्थियों ने अपने स्कूल की सरहना दिल से की शाला की सिक्षन शैली मोटिवेशनल प्रोग्राम को काफी कारगार बताया और अध्यन के दवरान हुए अनुभवों को ग्रेंड एसीए निउस क के साथ साजह किया मैं हमें कुमार पंचायन हूं और मेरा सिब्यसी बोर्ड में 97.8% है बहुत अच्छा लग रहा है कि जस्की फोकस करें अपने पढ़ाय के उपर और इतना जादा भी इसमें मोटिवेटेड रहें ताकि उनको सक्सेस मिलें वो पीरिड मैं करना चाहूंग कि हमारे स्कूल लाइब का सबसे बोल्डन पीर था क्योंकि वही टाइम था जब हम लोग ने बहुत कुछ सीखा हमारे ने हम लोग को बहुत अच्छे से पढ़ाया भी और हम लोग की जिन्दकी लिए मोंटिवेट भी कि नबस इतना बोलना चाहूंगा कि उनको अगर मेरे जैसा करना है यह मेरे से अच्छा भी करना है तो वह बस NCRT मेरी फोकस करें और सिर्फ जो टीचर बोलने हैं उसको ब्लाइंड डी फॉलो करें अगर हमें बस यह ध्यान रखना चाहिए कि हम उसमें ज्यादा घुस ना जाए हमें बस उसके उससे अपना प्रॉफिट देख अच्छा ही होते रहा कभी कभार कुछ प्रीबोर्ड में कुछ टेस्ट में बहुत ही कम माकसा है जित्ता मैं एक्सपेक्ट कर था उससे भी कम लेकिन इस दौरान स्कूल के मानेजमेंट ने स्पेशली जो फैकलिटी है उनने हमेशा मोटिवेट किया हमेशा हिल्प किया जो उनको लक्षमन रेखा मान के उसी का पालन कीजे क्योंकि वो एकदम सही बोलते और NCRT तक ही रही है क्योंकि बोड्स एंटारली NCRT बेस्ट है उसी को पढ़िए और जित्ते जादा प्रिवेस और कॉशन्स हो सकते उन सबी को करिये तो ताकि क्या आप एक्जाम हॉल में कम सब्सक्राइब करना है तो जब तक आप अच्छे सी पढ़ पा रहे है और किसी एक गंटा हो सकता है किसी के लिए तीन गंटा सकता है वो परसंट टो परसंट वैरी करता है लेकिन आपको रोज 6-7 गंटे पढ़ने चाहिए इस तो मैं बहुत करूंग को यहां के टीचर्स को यहां के पूरे स्टाफ को पूरे मैनेजमेंट को और खासकर केमिस्ट्री सब्जेक्ट की बात करो तो मुझे शुरू में थोड़ा वीक लगता था वो लेकिन साथ-साथ तीचर्स की मज़द से और मैंने अपने कंसिस्टेंसी से उसमें मैंनत की और और केमिस्ट्री में मुझे 100 और और ऐसी बागी सब्जेक्ट में भी ऐसी किया मैंने और मैंने हर सब्जेक्ट को बहुत मैनत की और इसी कारण मुझे 96.8% मेले मेरा नाम मनिश्यादु है मैं प्लास्ट ओल सीजी का स्टूबेंट हु मेरा ओवरॉल 93 परसेंट बना है और म मैंने अकाउंट पर ज्यादा फोकस किया आपको जिस सब्जेक्ट को लगता है कि आप बहुत जारा प्या रहे हों बाकी सब्जेक्ट के मुझे थोड़ा एक्स्ट्र टाइम उस पर देना चाहिए मैं आगे मैं बेंग ही सेक्टर में जाना चाहता हूँ हूं एकोनोमिक्स क के लिए तो बाकी सब्जेक्ट फिर्यारी की वैसे ही कि दो से तीन हंटे रोज दिये एकोनोमिक्स को विद्यार्थियों के लिए इस अंदेश की विद्यार्थि कंसिस्टेंट रहें और लगतार अपनी पढ़ाई करते रहें अपने आखों में अपनी सफलता का स्वप्न लिये ये विद्यार्थि काफी आके होंगे ऐसी कामना भी हम दिल से करते हैं बरहाल विद्यार्थियों ने उच अंक प्राप्त कर जिले सहीद प्रदेश को और साथ ही अपने परिवार को गुरानवित किया है क्रेंडिसीन निउस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट